वक्त बर्बाद।
Ek sath jyada photo jodkar reels kaise banaye. Friends, आज की वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही बेस्ट वाला तरीका बताने वाला हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स करना क्या है, आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद से इसको मिनिमाइज कर देना है, ठीक है। अब आपको फ्रेंड्स एक ऐप और इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है वी एन। इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना, प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगा, आईफोन में ऐप, ऐप स्टोर पे भी मिल जाएगा, ठीक है। इंस्टॉल करके जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस है। यहाँ पे प्लस बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। अब आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी गैलरी में जो भी फ़ोटो रहेगा वो यहाँ पे दिख जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, अपनी जितनी भी फ़ोटो है, जितने भी फ़ोटो को जोड़ के बनाना चाहते हो Reels, अब उस फ़ोटो को अपनी गैलरी से सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ से गैलरी से फ़ोटो को सेलेक्ट कर लूँ, चलिए यहाँ पे फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जितना फ़ोटो सेलेक्ट करना है आपको सेलेक्ट कर लेना है, जितना चाहें। ओके, तो यहाँ पे मैं लगभग चलिए यहाँ पे पंद्रह फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया और एक दो सेलेक्ट कर लेते हैं। आप सेलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे और भी हम फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हैं, जितना चाहे उतना हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अब हमारा फ़ोटो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे फ़ोटो की साइज़ को यहाँ पे देख लेंगे कितना बड़ा हमारा फ़ोटो का साइज़ है। इस तरीके से जूम कर लेंगे दोनों उंगली से। देखिए इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे टाइमिंग हमको दिख जाएगा कितने से, एक फ़ोटो का लेंथ हमारा तीन सेकंड का है, नीचे यहाँ पे दिखेगा सेकंड, तीन सेकंड का एक फ़ोटो का साइज़ है। तो यहाँ पे हम अपनी फ़ोटो की साइज़ को क्या करेंगे, एक एक सेकंड का कट करेंगे। देखिए यहाँ पे फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, एक सेकंड में यहाँ पे दिखेगा, ये एक सेकंड पे लाएंगे, यहाँ पे नीचे स्प्लिट लिखा हुआ दिखेगा, स्प्लिट पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही स्प्लिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे कट हो जाएगा। कट होने के बाद से सिंपल इस पीछे वाले पार्ट पे क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे। फिर वो यही प्रोसेस हम आगे वाले फोटो पे करेंगे, एक सेकेंड इसको भी रखेंगे और पीछे वाले पार्ट को कट कर देंगे कैंची पे क्लिक करके और इस पर क्लिक करके इसको डिलीट कर देंगे। ऐसे करके सभी फोटो से हम डिलीट कर देंगे, एक एक सेकेंड का पार्ट कट कर लेंगे और फालतू पार्ट डिलीट कर देंगे। तो हम फटाक से कर लेते हैं। सो हमने फाइनली कट कर लिया। कट करने के बाद से यहाँ पे देख सकते हैं एक ब्लैक फ़ोटो दिखेगा लास्ट में, इस पर क्लिक करके इसको भी यहाँ से डिलीट कर देना। अब डिलीट करने के बाद से देख सकते हैं हमारा फ़ोटो कुछ इस तरीके से नॉर्मल एक एक सेकंड पे चेंज होता रहेगा। लेकिन हमको तो कुछ और ही बनाना है, बेस्ट बनाना है। उसके लिए क्या करेंगे, अब अपनी फ़ोटो के बीच में देखेंगे छोटा छोटा प्लस बटन दिखेगा, प्लस बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा इस तरीके का फिल्टर दिख जाएगा। देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है। तो ये वाला फिल्टर मैंने इस पर सेलेक्ट कर लिया और ओके कर देंगे। ओके, और फिर दूसरे प्लस बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे और भी अधिक फिल्टर दिखेगा। तो यहाँ पे जो भी फिल्टर आपको अच्छा लगे वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं इसको इतना कर लेता हूँ लाइट वाला। ओके, और यहाँ पे ओके कर देंगे। अब इस पर देखिए कुछ इस तरीके से चलेगा, इस तरीके से आएगा, यहाँ पे लाइट आएगा, फिर यहाँ पे कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करेंगे, इस पर ये वाला फिल्टर ऐड कर लेंगे, ये भी काफ़ी प्यारा है। ओके, फिर दूसरे पे क्लिक करेंगे, अगले वाले पे, अब ये वहाँ पे कुछ और ही ऐड कर लेंगे। लाइट देखते हैं, लाइट भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे स्पिन भी है, इस तरीके का ये वाला भी है, ये भी ऐड कर सकते हैं, और ये वाला भी है, ऐसा भी ऐड कर सकते हैं, ऐसा भी ऐड कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगे यहाँ पे वो आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लाइट वाला जो है, लाइट वाला क्लिक कर लेता हूँ।
और लाइट वाला क्लिक करने के बाद से यहाँ पे सभी पे अप्लाई करेंगे। ओके, अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देंगे और ये वाला हमारा जो है चेंज हो जाएगा। पहला वाला देख सकते हैं यहाँ पे नहीं चेंज नहीं हुआ, ठीक है। तो अगर चेंज हो जाता है तो आपको फर्स्ट वाले पे क्लिक करके यहाँ से अपना चेंज कर लेना। तो पहले वाले पे बस लाइट वाला लगाया हूँ कुछ इस तरीके से, आ, जो वाइट लाइट था वो लगाया हूँ, उसके बाद से ये वाला लाइट लगाया हूँ, कुछ इस तरीके से चेंज होता रहेगा। अब देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लगा। अब इसके बाद यहाँ पे एक और इफेक्ट लगाएंगे जिससे हमारा वीडियो काफ़ी मस्त वाला बनेगा। देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोटो जो है हमारा चल रहा है, तो फोटो पे हम ऐसे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे एफएक्स लिखा हुआ दिखेगा, यहाँ पे फिल्टर, यहाँ पे ट्रिम, यहाँ पे एफएक्स लिखा हुआ दिख रहा है। एफएक्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा ट्रांजिशन दिख जाएगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इफेक्ट दिख रहा है। तो आपको इसमें से इफेक्ट यूज करना है। आप कैसे यूज करना है मैं बता रहा हूँ, कौन सा यूज करेंगे तो बेस्ट रहेगा। देखिए यहाँ पे ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है, लग रहा है ना। तो इस पर आप क्लिक कर सकते हैं या फिर ये वाला यूज कर सकते हैं, ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है, ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है, इसे भी यूज कर सकते हैं। हमारे ख्याल से ये वाला काफ़ी मस्त लग रहा है, इसको यूज कर लेना है और थोड़ा सा इसे छोटा कर लेना है। अब प्ले करके देख लेना है कैसा लग रहा है, कुछ इस तरीके का लग रहा है। तो इसको बड़ा करके देख लेंगे कैसा लग रहा है। अब इतना पे सही लग रहा है, पूरा बड़ा कर दिया। तो इतना पे पूरा बड़ा कर लेंगे और अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देंगे, सभी पे लग जाएगा। देखिए मैं प्ले करके दिखाता हूँ कुछ इस तरीके का, देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है, लग रहा है ना। अब सिंपल आपको करना क्या है, यहाँ पे ऊपर की तरफ देखिए, आप अगर म्यूजिक सॉन्ग लगाना चाहते हो तो यहाँ पे my music tap to add music लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करके अपनी गैलरी से यहाँ से जाके जो भी गैलरी में फोल्डर है, अपने जिस भी फोल्डर में म्यूजिक रखे हैं, यहाँ पे माई म्यूजिक पे क्लिक करना है, आप फोल्डर आपका दिख जाएगा, जहाँ पे भी म्यूजिक है वहाँ से क्लिक करके इस तरीके से सुन लेना है। यूज पे क्लिक कर देंगे तो सॉन्ग जो है ऐड हो जाएगा। यहाँ से मैनेज कर लेना है सॉन्ग को, ओके पे क्लिक कर देंगे तो सॉन्ग जो है ऐड हो जाएगा, जैसे कि ऐड हो गया। तो इस तरीके से सॉन्ग भी ऐड कर सकते हैं। अगर ये सॉन्ग नहीं लगाना है, अच्छा नहीं लग रहा है आपकी गैलरी में, तो बस यहाँ से वीडियो को बना लेना है, सॉन्ग को डिलीट कर देना है। अब यहाँ पे शेयर पे क्लिक कर देना है। शेयर पे क्लिक करने के बाद इसको टेन एटी पी सिक्सटी इसको इतना पे कर लेना है, एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करोगे तो ये वीडियो जो है आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगी। सेव्ड होने के बाद से आगे का स्टेप क्या है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। अब आपको इसे क्लोज कर देना है वी एन ऐप को। अब आ जाना है इंस्टाग्राम पर, इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। जैसे ओपन होगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ देखेंगे तो प्लस बटन दिखेगा, इस प्लस बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो गैलरी है ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे जो वीडियो आपने वी एन ऐप से एडिट किया था वो यहाँ पे फर्स्ट में ही दिख जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर देंगे आपका वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। अब आने के बाद से यहाँ पे नीचे देखेंगे कॉर्नर साइड में म्यूजिक आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा सॉन्ग दिख जाएगा। अगर ट्रेंडिंग लगाना चाहते हो तो एरो चिन्ह दिख रहा है, तो जो भी ट्रेंड कर रहा है उस सॉन्ग को प्ले करके सुन लेना है। जैसे कि मैं प्ले कर दिया, यहाँ पे सुन लेता हूँ।
ये वाला सॉन्ग काफ़ी मस्त लग रहा है और ट्रेंड भी कर रहा है, तो मैं इसे ही यूज कर लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक करूँगा, साउंड को कम कर लेता हूँ। देखिए सॉन्ग आ गया। इसको मैनेज भी करना चाहे तो आप मैनेज कर लेना। तो मैं यहाँ पे यहीं से रहने देता हूँ। यहाँ पे काफ़ी अच्छा अच्छा लग रहा है। डन कर देंगे, सॉन्ग भी ऐड हो गया। ऐड होने के बाद से एक चीज़ और अप्लाई कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पे अपने वीडियो पे एक और फिल्टर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे फिल्टर वाला देख सकते हैं, आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा फिल्टर दिख जाएगा। जो भी फिल्टर आपको अच्छा लगे यहाँ से फिल्टर भी ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ से एक फ़िल्टर ऐड कर लेता हूँ जो काफ़ी प्यारा ये वाला फिल्टर देख सकते हैं। ये वाला फ़िल्टर मैंने यूज कर लिया, यहाँ पे काफ़ी मस्त लग रहा है। लेकिन यहाँ पे और थोड़ा बेस्ट बनाने के लिए ये वाला फ़िल्टर ऐड कर लिया, देख सकते हैं ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है। इसे भी ऐड कर सकते हैं या फिर और भी बहुत सारा फ़िल्टर दिख जाएगा, जो भी अच्छा लगे वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे विन टैग है, इसको भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है। चलिए मैं इसे ही सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये भी काफ़ी मस्त लग रहा है। अगर हटा देते हैं तो कैसा लगेगा देखिए इस तरीके का, और लगाते हैं तो कितना प्यारा लग रहा था। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी प्यारा। ये लाइट वाला भी है, इसको भी आप लगा सकते हैं। तो जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से यूज कर सकते हैं, काफ़ी प्यारा लगेगा। तो यहाँ पे ये वाला देखते हैं, ये वाला सही लग रहा है, इसको ही यूज कर लेते हैं। देख सकते हैं काफ़ी मस्त लग रहा है। अब यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद से यहाँ पे एडिट कवर पे क्लिक करेंगे और अपने वीडियो से कवर सेलेक्ट कर लेंगे, कोई प्यारा सा कवर सेलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे डन कर देंगे। राइट कैप्शन पे क्लिक करके टाइटल लिख लेंगे, जो भी टाइटल हो। तो मैं यहाँ पे हेलो ही लिख देता हूँ। वैसे ही जो भी आपको लिखना है लिख लेना है टाइटल। उसके बाद से सेटिंग पूरा कर लेना है अच्छे से, हैशटैग वगैरह जो भी है लगाना है लगा लेना है। उसके बाद से शेयर पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप शेयर पे क्लिक कर देंगे तो आपका Reels अपलोड हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, एक प्यारा से कमेंट करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।